मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे प्लांट हार्मोन्स। तो लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? प्लांट हार्मोन्स के बारे में। तो प्लांट हार्मोन को फाइटो हार्मोन्स भी कहते हैं और ग्रोथ हार्मोन्स भी कहते हैं, ठीक है। अब चार टाइप के हम लोगों को हार्मोन्स पढ़ने हैं। पहला था ऑक्सीन, जिब्रेलिन, लास्ट क्लास में आप लोगों ने देखा था ऑक्सीन, तीन टाइप के हार्मोन्स में। और जो फोर्थ वन एब्सिसिक एसिड, क्या है वो? एब्सिसिक एसिड। ये फोर टाइप के हार्मोन्स हैं। तीन हार्मोन्स जो होते हैं उनमें से तीन हार्मोन होते हैं ग्रोथ हार्मोन, जो ग्रोथ करके प्लांट का किसी पार्ट के ग्रोथ करके रेस्पॉन्स देते हैं, ठीक है। एक हार्मोन, और इसीलिए हम प्लांट हार्मोन को ग्रोथ हार्मोन्स बोलते हैं। एक हार्मोन जो एब्सिसिक एसिड है वो ग्रोथ हार्मोन्स नहीं है। वो क्या करता है? Abscisic acid plant hormone inhibit करता ग्रोथ। मतलब ये कि तीन हार्मोन ग्रोथ प्रमोटर हैं और एक हार्मोन ग्रोथ इनहिबिटर हैं, प्रिवेंट करते हैं ग्रोथ को। अब हम लोग डिटेल फंक्शंस पढ़ेंगे वेरियस टाइप के प्लांट हार्मोन का, राइट। तो सबसे पहले पढ़ेंगे ऑक्सीन्स के बारे में कि ऑक्सीन्स क्या होते हैं। लास्ट क्लास में हमने तीन आपको से सेल स्टेजेस बताए थे, सेल एनलार्जमेंट, सेल डिफरेंशिएशन और सेल डिवीजन या सेल एलोंगेशन जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो सेल डिवीजन, सेल एनलार्जमेंट या सेल एलोंगेशन या सेल डिफरेंशिएशन, तो ये ध्यान में रखना है तीनों बातें, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले ऑक्सीन के बारे में। ऑक्सीन्स क्या है? ये A U X I N first hormone auxins hormone है। ऑक्सीन्स नंबर वन पाया कहाँ जाता है? सबसे पहले नंबर वन ऑक्सीन पाया जाता है प्लांट के रूट में और प्लांट के शूट में। कुछ लोगों को समझ में आएगा शूट किसको बोलते हैं? जो प्लांट का टिप पार्ट होता है, टिप, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं ये प्लांट का टिप पार्ट है। तो मान लीजिए कि ये आपका प्लांट का टिप पार्ट है, ठीक है। यहाँ पर उसके सबसे टॉप पोजीशन पे जो पार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? शूट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूट तो आप लोग जानते हैं। तो ऑक्सीन्स पाया जाएगा रूट में शूट में, ठीक है। तो ये बात हो गई। तो नंबर वन, प्लांट ऑक्सीन पाया जाएगा प्लांट में, शूट पार्ट में और रूट पार्ट में। फंक्शन क्या है ऑक्सीन हार्मोन का? ऑक्सीन हार्मोन प्रमोट करता है सेल को और सेल डिफरेंशिएशन को प्लांट में, राइट। साथ साथ ऑक्सीन प्रमोट करता है फ्रूट ग्रोथ को। देखिए, जो ऑक्सीन हार्मोन है उसका मेन फंक्शन शूट पार्ट में होगा और रूट पार्ट में होगा। ये शूट पार्ट में क्या करेगा और रूट पार्ट में क्या करेगा, हम आपको एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, उस फिगर के थ्रू समझना है आपको। मान लीजिए ये एक प्लांट है, राइट, और इसके ये लीफ पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है ये शूट पार्ट है, राइट, शूट पार्ट है। तो सबसे पहले आपको समझना है, ये स्टेम है, सपोज स्टेम है, स्टेम है, इधर से सनलाइट आ रहा है, राइट। यहाँ पर बहुत सारे शूट हैं, बहुत सारे क्या हैं, शूट हैं, ये बहुत सारे शूट हैं, आ, ये, ये बहुत सारे ऑक्सीन हैं, ठीक है। तो यहाँ से लाइट पार्ट आ रहा है और फिर लाइट आने से जिस पार्ट पे पड़ रहा है प्लांट के, तो इसमें जो पाया जाने वाला ऑक्सीन है वो सेंसिटिविटी शो करता है लाइट के अगेंस्ट, मतलब जिधर लाइट रहेगा उसके वो अगेंस्ट जाएगा, ये इस तरह से। तो सारे के सारे यहाँ वाले जो ऑक्सीन्स हैं वो बैक साइड में चले जाएंगे, इस बैक साइड में, राइट। अब सिचुएशन कैसी हो गई है, देखिए सिचुएशन ऐसे हो गई है। ये है आपका रूट पार्ट, यहाँ से लाइट आ रही है, राइट, और जितने भी ऑक्सीन्स थे इस साइड में वो मूव करके उसके अपोजिट साइड चले गए। और ये वाला जो पार्ट है, इस पार्ट में वो क्या करेंगे, ग्रोथ कर देंगे। जब ये पार्ट ग्रोथ होगा तो ये पार्ट क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट में ग्रोथ नहीं होगा, क्योंकि ऑक्सिन क्या करता है, प्रमोट करता है ग्रोथ को। ऑक्सिन क्या करता है, प्रमोट ग्रोथ को प्रमोट करता है। क्योंकि ये ग्रोथ हार्मोन ही है तो जिस पार्ट पाया जाएगा ये उस पार्ट को ग्रोथ करेगा। ठीक है, तो अभी आपने फिगर से समझा कि ये एक शूट पार्ट था, इसमें पाया जाने वाला सभी ऑक्सिन लाइट पड़ने पर उसके बैक साइड चला गया और कंडीशन ये हो गया कि ये वाला पार्ट तो बिल्कुल ऐसा ही रहा, बट ये वाला पार्ट इस तरह से इंक्रीज कर गया, इंक्रीज कर गया। तो एक तरह से लाइट की वजह से इसने दूरी बना ली। ठीक है, तो पॉइंट नंबर वन, ऑक्सिन रूट में पाया जाएगा एंड शूट में पाया जाएगा। ये पॉइंट नंबर वन हुआ। पॉइंट नंबर टू, ऑक्सिन का फंक्शंस क्या है? Point number two, auxin promote करेगा, क्या प्रमोट करेगा? Cell division and cell differentiation, right? Cell division and cell differentiation. Second point, ये कंट्रोल करेगा प्लांट को, क्या करके? ग्रोथ करके। Third point, hormone auxin light के प्रति क्या होता है? सेंसिटिव होता है। ठीक है, जिस पार्ट में लाइट जाएगा वह उसके अपोजिट साइड में चला जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि ऑक्सिन लाइट के से दूर जाता है और ग्रेविटी से क्लोज जाता है, ग्रेविटी की तरफ जाए और लाइट से दूर जाता है ऑक्सिन हार्मोन। तो हमने जाना कि ऑक्सिन नंबर वन, जल्दी जल्दी समझेंगे इस चीज़ को कि ऑक्सिन एक प्लांट हार्मोन है, पाया जाता है रूट और शूट में। फंक्शन है इसका cell enlargement, cell differentiation, promote करता है ग्रोथ को। Point number third, auxin hormone plant को कंट्रोल करता है उसके ग्रोथ के, ग्रोथ करके। Point number four, plant hormone को, प्लांट हार्मोन ऑक्सिन लाइट के प्रति सेंसिटिव होता और ग्रेविटी के प्रति सेंसिटिव होता, यानी it is, it is it response, plant hormone auxin response towards the light and gravity, towards light and gravity. In another word, the auxin hormone responsible for the phototropic phototropic response, right. अब ये आपका, हम आपको दिखा रहे हैं, ये मान लीजिए कि प्लांट है, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे नीचे की तरफ रूट होंगे, तो ऑक्सिन्स हमेशा नीचे की तरफ आता है, नीचे की तरफ। जिस पार्ट से वो दूर जाएगा उस पार्ट को क्या करेगा, ग्रोथ करेगा। और यही रीजन है कि प्लांट के ग्रोथ में किसका रिस्पॉन्सिबल होता है, वो ऑक्सिन रिस्पॉन्सिबल होता है। कैसे, यहाँ पे दिख रहा है प्लांट में ये हार्मोन्स पाए जा रहे हैं, ये सारे हार्मोन्स पाए जा रहे हैं, आप देख रहे हैं। तो ये हार्मोन्स जो पाए जा रहे हैं, ये सारे हार्मोन्स किधर जा रहे हैं, नीचे की तरफ। क्यों नीचे की तरफ जा रहे हैं? क्योंकि ऊपर से इन पर क्या पड़ रहा है, लाइट पड़ रहा है। तो लाइट से ये अवे होते और ग्रेविटी के टुवर्ड्स होते। एफिनिटी है ग्रेविटी से और away from the light. So एक लंबे प्लांट में होता ये है कि जो ऑक्सिन्स होते हैं वो नीचे की तरफ जाते हैं, जिस रीजन से प्लांट ऊपर की तरफ ग्रोथ करता है, क्योंकि जिस पार्ट में ऑक्सीजन जाएगा वो उस पार्ट को क्या करेगा, ग्रोथ करेगा। और रूट में ये क्या करेंगे, रूट एलोंगेशन को इंक्रीमेंट करेंगे। तो फंक्शन हम जानेंगे ऑक्सीजन का, function, auxin function number one, stem growth, यानी आप कह सकते हैं कि प्लांट में ऑक्सीजन स्टेम ग्रोथ को प्रमोट करता, नंबर वन, फ्रूट ग्रोथ को प्रमोट करता, और इसी रीजन से प्लांट लंबे होते हैं। अगर क्वेश्चन है कि प्लांट जो लंबे होते हैं वो किस हार्मोन की वजह से, तो प्लांट हार्मोन ऑक्सीन प्लांट को एलोंगेट करता, लॉन्ग डिस्टेंस में करता, राइट, समझ में आ रहा? तो ये फंक्शन है, प्रमोट करते ग्रोथ को, ठीक है। सिंथेटिक रूप से ऑक्सीन अप्लाई किया जाता है एग्रीकल्चर में और हॉर्टिकल्चर में। क्यों? क्योंकि अगर छोटे प्लांट हैं जैसे हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर होते हैं और उस पर ऑक्सीन का अगर स्प्रिंकलिंग किया जाएगा, स्प्रे किया जाएगा, तो बहुत तेजी से सेल डिफ्रेंशिएशन होंगे, सेल इनलार्जमेंट होंगे, और रिजल्ट ये होगा कि प्लांट जल्दी क्या करेगा, ग्रो करेगा, टॉल होगा। सो सिंपल वर्ड में हम कह सकते हैं कि Auxin promote the cell differentiation and cell enlargement. The function of auxin is to elongate the plant body. The second function of auxin is the second function of auxin is it promote the fruit growth. The third function of auxin is it is sensitive towards the light and it is sensitive towards the light and gravity. It, it goes away from the light and it goes towards the gravity, and due to this reason, when a plant, when a light incident on a shoot part of the plant, the auxin that found in the stem part goes slow down towards the root, and due to this plant grow upward. Whereas the due to the gravity, due to the gravity, due to the gravity, growth hormone, I mean auxin, goes towards the root and root goes inside deep of the inside deep of the soil. So this is the function of auxin, right? It I'm going to tell one more point. The auxins, auxins promote lateral branches. What does it mean? Let it suppose this is a plant. When you sprinkling the auxins, it promote the lateral branches. If lateral branches will be more, then the fruits, fruits become more. So in the case of, uh, fruit plant, people sprinkling spray the auxin hormone due to the promoting of the lateral branches, and due to the promotion of the lateral branches, uh, it bear more fruits. So the farmer or the agriculturist, horticulturist use the auxin hormone to promote the lateral branches, use auxin hormone. That's it. Now the second point, gibberellin. What gibberellin will do and wha-, how it will act, where it is found. First of all, gibberellin are plant hormone, promote cell enlargement and cell differentiation in the presence of auxins. Remember, gibberellin always work with auxin. Only auxin, there is no function.
Only gibberellin is no functions. Sorry, gibberellin, only gibberellin is no function. So gibberellin work in the presence of auxin, and the function of the gibberellin is also same like cell enlargement and cell differentiation. So what is the gibberellin? Gibberellin are the plant hormone, promotes cell enlargement, cell differentiation, and it only work in the presence of auxins. Right? Right? Second point, gibberellin hormone are also called foolish hormone. What it called? Foolish hormone. Why it is called foolish hormone? Because the first time gibberellin extracted in a paddy plant. Paddy means dhan plant, dhan ke paudhe. So first time gibberellin extracted in the paddy plant, and the Kurosawa, one of the scientists, now name is Kurosawa, that first discovered this gibberellin, and he found that gibberellin, some paddy plant are taller than normal plant, and we know that called taller, uh, taller boy as a full boy, and that's why the gibberellin is found in a longer plant or longer, uh, paddy plants. So that's why its name is foolish hormone. Just forget it. I'm just explaining why it is called foolish hormone. So that the thing that you remember, that you have remember, the thing that you have to remember, gibberellin is a plant hormone, promotes cell enlargement, cell differentiation in the presence of auxins. First point. Second point that you have to remember is gibberellin, another name is foolish hormones, and due to the gibberellins, gibberellins, it elongate plant. It elongate the plant. Auxin promote lateral branches. Auxin promote lateral growth. Remember, auxin promote lateral growth as well as shoot growth. Both growth. For example, this is the plant. This lateral branches will growth by auxins and, and also shoot, shoot growth also by auxin. But gibberellin only promote the Gibberellin only pro promote the shoot elongation, not a lateral elongation. Due to the gibberellin, there is no lateral branches, right? So the, the first point, gibberellin is a plant hormone, promotes cell enlargement, cell differentiation in the presence of auxin. And the second point, it promote the it promote the it promote the it promote the growth elongate shoot elongation. Third, it is called foolish hormone. Fourth, and due to the gibberellin, parthenocarpy promote. As earlier mentioned, what is the parthenocarpy? Gibberellin promote parthenocarpy. What is parthenocarpy that you have that I have already explained in the last video. Fruit without seed is called parthenocarpy. In the banana plant, gibberellins promote the banana fruits without the seeds. So the function of gibberellin is elongate the shoot part of the plant, inhibit lateral branches. Third, it promote the parthenocarpy. Fourth, that is a more important, most important, gibberellin break the dormancy. It break the dormancy. So these three functions that you have remembered. Among them, the last function of gibberellin, that is gibberellin promote the breaking of dormancy. As I as I have as I had mentioned earlier in the last video, what is the dormancy? So the function of the gibberellin is promote parthenocarpy. Function of gibberellin is promote the breaking of dormancy. The function of gibberellin is promote the cell enlargement, cell differentiation in the presence of auxin. Always remember, gibberellin always work in the presence of auxin. Alone gibberellin does not work anything. Right? That the function's over. Now the cytokinin. Cyte, these two are always a growth promoter. I mean plant, uh, it is a plant growth hormone, not inhibitor hormones. Now third one is cytokinin. Cytokinin are the plant hormone, promote cell division, right? Due to the cytokinin, the rapid division of cell, rapid division of cell occur. Remember, in the early stage of the plant, when a seeds germinate, at that time seeds, inside seed, cytokinin hormone grow, cyto, cytokinin hormone release more. Because of this cytokinin hormone, Cell division rapidly occur, and due to the cell division it increase the growth or it help in the germination of the seeds, right? So the function of cytokinin are the plant function of the cytokinin are, first of all, cytokinin and the plant hormone, right? Promotes cell division in a plant. It also help in breaking the dormancy of seed. Gibberellin also help in the breaking of dormancy of seed. It also, and cytokinin also help the breaking of the dormancy of seed. Until does not, until seed does not break their dormancy, how it will grow? So the breaking of the dormancy, so breaking of the dormancy of the seeds, and then it will germinate. For breaking of the dormancy, cytokinin hormone release. So cytokinin hormone is a plant hormone, promotes cell division rapidly, and cytokinin more release more at the early stage of the plant, that means the germinating stage of the seeds, break the dormancy of the seeds. The more important function that you have remember, the function of cytokinin, delay the aging of leaves. Aging of leaves means when a leaf, this is the plant, any emergency condition is there. If suppose if any emergency conditions occur due to the some scarcity of the water, so and sometime the plant you you have no you, you you observe in many plant you have observed in many plant many of the leaves uh, go suddenly go in yellow condition. I mean it it break uh, it break uh, earlier. The leaf of the plant go earlier breaking, that means the leaf go aging earlier. But the cytokinin delay the aging of the leaves. तो साइटोकाइनिन प्रमोट करता है सेल डिवीजन को प्लांट में, ब्रेक करता है सीड की डॉर्मेंसी को, और लीफ के एजिंग को भी क्या करता है, डिले कर देता है। मतलब ये पत्तियों को जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता, पीला नहीं होने देता, जिससे पत्तियां जल्दी, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जिनकी पत्तियां जल्दी कम टाइम में ही पीले होकर के झड़ जाती हैं। इसका मतलब उसमें साइटोकाइनिन की हार्मोन कम है। साइटोकाइनिन हार्मोन प्रमोट करता है opening of stomata also and promote fruit growth. तो चार फंक्शन आपको याद रखना है साइटोकाइनिन में। Number one, promote cell division, first function. Second, break the dormancy of seed. Third, it promote the aging of.
Aging of leaf means it not it not pro, not it promote the aging of leaves, it actually delay delay it inhibit the it inhibit the aging of leaves. Third function. Fourth function is promoting the opening of stomata. The, the opening of stomata and the closing of stomata is controlled by hormone cytokinin. Remember, cytokinin hormone promote opening of stomata, and the fourth function is promote fruit growth. So once again, cytokinin function, remember, cytokinin is a plant, cytokinin are plant hormone, promote cell division, promote cell division, breaking the dormancy, delay the aging and opening of stomata. अब जानते हैं कि स्टोमाटा का खुलना और बंद होना, जब स्टोमाटा नहीं खुलेगा कार्बन डाइऑक्साइड इंटर नहीं करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड इंटर नहीं करेगा फोटोसिंथेसिस नहीं होगी। सो प्लांट में स्टोमाटा का ओपनिंग के लिए रिस्पॉन्स है साइटोकाइनिन, याद रखना। और साथ साथ फ्रूट ग्रोथ में भी प्रमोट करता है कौन? साइटोकाइनिन करता है। एक क्वेश्चन है इसमें आपको याद रखना है कि नेचुरल साइटोकाइनिन कहाँ पाया जाता है? तो जो कोकोनट वाटर है, कोकोनट वाटर, आपने कोकोनट वाटर पिया भी होगा, कोकोनट वाटर, अगर कोकोनट वाटर है तो उसमें क्या पाया जाता? साइटोकाइनिन के हार्मोन्स पाए जाते हैं। इसीलिए अगर आप कुछ छो-, छोटे पौधों को ग्रो कराना चाहते हैं सीड्स को, तो अर्ली स्टेज में जो जर्मिनेटिंग स्टेज है, अगर आप उसमें कोकोनट वाटर को स्प्रिंकलिंग कर देते हैं तो वो तेजी से सेल एलोंगेशन और cell enlargement, I mean not cell elongation और सेल एनलार्जमेंट, सेल डिवीजन तेजी से होता है। रिजल्ट ये होता है कि वो जल्दी जर्मिनेट करता, जल्दी से ग्रो करता, एजिंग नहीं होती, फ्रूट्स जल्दी बनते हैं, ये याद रखना है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है क्या द नेचुरल साइटोकाइनिन हार्मोन्स किस में पाए जाते हैं, तो आपको आंसर करना होगा कोकोनट वाटर में। अब लास्ट हार्मोन जो है वो है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड को प्लांट ग्रोथ हार्मोन नहीं कह सकते। मेनली क्या है ये, ये एक ग्रोथ इनहिबिटर है। बाकी तीन हार्मोन क्या है, ग्रोथ प्रमोटर हैं, इसीलिए उनको ग्रोथ हार्मोन कहा जाता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में प्लांट के किसी न किसी पार्ट को क्या कर रहे हैं, ग्रोथ कर रहे हैं। ऑक्सिन जिस भाग में जाता उस भाग में करता, लाइट से दूर होकर। साइटोकाइनिन सेल डिवीजन करता, ग्रोथ करता। जिब्रेलिन ग्रोथ करता, शूट एलोंगेशन में लैटरल को रोकता, बट शूट को क्या करता, इंक्रीमेंट करता। लेकिन एब्सिसिक एसिड वो हार्मोन है, वो वैसा प्लांट हार्मोन है जिसका फंक्शन क्या है, मेनली ग्रोथ इनहिबिटर। क्या करता है ये?
बाकी दो हार्मोन जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन डॉर्मेंसी को ब्रेक करते, बट एब्सिसिक एसिड डॉर्मेंसी को क्या करता? प्रमोट करता। यानी जब प्लांट के अंदर फ्रूट्स बन जाते हैं और उस फ्रूट के अंदर जो सीड्स होते हैं तो उसमें रिलीज होता है एब्सिसिक एसिड। किस लिए? ताकि उसके सीड्स के अंदर क्या लाया जाए, उस सीड के अंदर डॉर्मेंसी लाया जाए, ताकि नेक्स्ट जनरेशन के लिए वो प्रिजर्व रह सके, सुरक्षित रह सके। उस समय एब्सिसिक एसिड हार्मोन ग्रोथ करता, रिलीज होता है। So the function of the abscisic acid is as a growth inhibitor and the promote, the promote not inhibit, it promote. Rest of gibberellin and the, uh, cytokinin inhibit, break, but abscisic acid promote the dormancy of seed and buds. Also promote the closing of stomata. Before that, cytokinin, cytokinin promote the opening of stomata, but abscisic acid promote closing, closing of stomata. Abscisic acid promote the wilting and falling of leaves. As earlier mentioned, what is wilting? Falling of leaves, early aging of leaves is called wilting. जो समय से पहले पत्तियां पीली हो जाती हैं और झड़ जाती हैं, उनको ही हम विल्टिंग कहते हैं। तो होता यह है कि ये विल्टिंग ऑफ लीव्स को क्या करती है? प्रमोट करती है और स्टोमाटा को क्लोज करने में मदद करती है, सीड को डॉर्मेंसी लाने में मदद करती है। कहीं पर कोई ग्रोथ नहीं हो रहा, इसलिए इसको हम कहते हैं ग्रोथ इनहिबिटर। सब में निगेटिव वर्क हो रहे हैं एब्सिसिक एसिड के द्वारा। तो promote dormancy in seeds, promote closing of stomata, promote wilting of leaves, और इसी के एब्सिसिक एसिड के कारण ही it also cause the de-attachment of flowers and fruit from plant. अगर एब्सिसिक एसिड रिलीज होंगे तो प्लांट के फ्रूट अपने आप झड़ने लगेंगे और फ्लावर्स क्या होने लगेंगे, झड़ने लगेंगे, राइट। और इसी कारण से एब्सिसिक एसिड को एक नाम दिया गया है इमरजेंसी हार्मोन। कौन सा हार्मोन? इमरजेंसी प्लांट का इमरजेंसी हार्मोन, याद रखिए। क्योंकि ऐसा कब होता है, मान लीजिए कोई प्लांट है जिसमें वाटर की स्कारसिटी हो गई है, डेजर्ट में कंडीशन में आ गया है, तो वो क्या चाहेगा कि वो सिर्फ सर्वाइव करे, और सर्वाइव करने के लिए जो बाकी अननेसेसरी उसके साथ जो प्रोसेस हो रहा है उसको वो कम करे। जैसे कि फ्रूट को वो गिरा दे, जो लीफ है उनको जल्दी पत्तियां गिरा दे, जल्दी झड़ जाए, ताकि वो ज़्यादा कंज्यूम वाटर ना कर सके, मिनरल्स ना कर सके, न्यूट्रिएंट्स ना कर सके। तीसरा, स्टोमाटा को बंद कर दे ताकि उसमें से ट्रांसपरेशन ना हो, वेपर के रूप में पा, पानी बन, पानी भाप बन के ना निकल जाए। चौथा, वो लीफ को गिराने का काम करते हैं, फ्लावर को गिराने, यानी जब वो इमरजेंसी आती है तो वो ऐसा करते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि एब्सिसिक एसिड एक इमरजेंसी प्लांट हार्मोन है। आई होप आप समझ गए होंगे। तो हम इस चैप्टर को क्लोज करते हैं, ठीक है। तो ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इसके बारे में, राइट।